तो चलिए शुरू करते हैं। विहान ने तिरछी नजर से ईशान और आहान की तरफ देखा और तिरछा मुस्कुराने लगा। कुछ देर में कर एक होटल लाकर रुकी और उसमें से कहर और उसके तीनों बच्चे बाहर आए। कहर ने विहान को गोद में उठा रखा था और ईशान और आहान दोनों को समीर ने उठा रखा था। वह लोग वहां पर कुछ वक्त के लिए रेस्ट करने वाले थे और उसके बाद वह अपना सफर दोबारा शुरू करते, क्योंकि उन्होंने ऑलरेडी काफी लंबा सफर कर लिया था और उन लोगों को भूख भी लगी थी। समीर ने कर की तरफ देखा और पूछा, आर you okay? अब आगे। कहर ने समीर की तरफ देखा और फिर बोली, हम। उसके बाद वह सभी होटल रूम चले गए। समीर ने सारा खाना रूम में ही मंगवा लिया था क्योंकि वह जानता था कि सब काफी थक चुके हैं, तो इसलिए किसी की हिम्मत नहीं थी कि वह नीचे जाए। कहर फ्रेश होने चली गई। कहर उसका दिल जोरों से धड़क रहा था क्योंकि इतने सालों बाद वह उसे चीज का सामना करने जा रही थी। उसने अंदर से खुद को प्रिपेयर कर लिया था। कहर बाहर आई और देखा ईशान, आहन और विहान डिनर कर रहे थे। समीर उसका वेट कर रहा था। कहर ने मुस्कुरा कर अपने बेटों की तरफ देखा और समीर के पास आ गई। समीर ने हल्की स्माइल के साथ कहा, थोड़ा रेस्ट कर लेते हैं, उसके बाद दोबारा सफर शुरू करेंगे। ड्राइवर को भी मैंने टेस्ट के लिए बोल दिया है और वह भी अपने रूम में रेस्ट कर रहा है। कहर ने सिर हिला दिया और दोनों डिनर करने लगे। उन लोगों ने करीबन टू घंटा रेस्ट किया। उसके बाद वह लोग वापस अपने सफर के लिए निकल गए क्योंकि वह लोग जल्द से जल्द लखनऊ पहुंचना चाहते थे। लगभग 35 घंटों से वो लोग सफर कर रहे थे। बीच में रुक रुक कर उन्होंने होटल में रेस्ट भी किया। कहर फाइनली अपने लखनऊ में एंटर कर गई थी। इतने सालों बाद अपने शहर को देखकर उसका दिल जोरों से धड़क रहा था और उसकी आंखें भर गई। यहाँ की यादों ने उसका दिल भर दिया। कहर के तीनों बेटे बहुत ज्यादा एक्साइटेड लग रहे थे। तभी कार आकर एक होटल रुकी, स्टार सनशाइन होटल। कहर इस होटल को जानती थी, यह यहाँ का सबसे मशहूर होटल था। कहर कार से बाहर निकली और उसके पीछे पीछे उसके तीनों बेटे ईशान, आहान और विहान बाहर आ गए। समीर ने पहले ही यहाँ पर रूम बुक कर लिए थे जब वह लखनऊ में था। समीर और कहर रिसेप्शनिस्ट के पास गए और वहां पर उन्होंने कुछ फॉर्मेलिटी दी। उसके बाद वो अपने रूम में चले गए। कहर अपने बच्चों को नहला रही थी। तीनों बाथ टब में उछाल रहे थे। कहर भी अपने बेटों के साथ खेलने में बिजी हो गई थी। कहर ने आहान और विहान के पीठ पर सोप अप्लाई कर रही थी और ईशान अपने नन्हे नन्हे हाथों से खुद अपनी बॉडी पर शॉप अप्लाई कर रहा था। तभी वहां पर समीरा आ गया और उसने कहर और बच्चों की तरफ देखा और बोला, कहर तुम थक गई होगी, जाकर रेस्ट कर लो, मैं इन तीनों को बात दे देता हूँ। कहर ने मुस्कुरा कर कहा, तुम भी बहुत थक गए थे, तुमने कितना ज्यादा सफर में स्ट्रगल किया, इसलिए तुम जाओ और जाकर रेस्ट करो। समीर ने कहा, go and take a bath, मैं इन तीनों को संभाल लूंगा। इस बार कहर ने समीर से ज्यादा बहस नहीं की और वह वहां से चली गई। कहर के जाने के बाद ईशान, आहान, विहान ने कहा, डैडा हमें घूमना है। समीरा ने कहा, जब तुम्हारी मम्मा थे तब तुमने उनसे क्यों नहीं कहा? ईशान, आहान और विहान दांत दिखाने लगे। समीर ने अपना सिर नामे हिला दिया जैसे कह रहा हो इन तीनों शैतानों का कुछ नहीं हो सकता। कहर शावर के नीचे खंगाई थी, अब उसे रिलैक्स फील हो रहा था क्योंकि इतना लंबा सफर तय करना आसान नहीं था। कहर फ्रेश होकर बाहर आ गई और उसने शर्ट और जीन्स पहनकर रेडी हो गई, क्योंकि सबसे पहले वो जिस काम के लिए यहाँ आई थी वह करेगी, क्योंकि उसका ड्रमनोज दास से मिलना बहुत जरूरी था, क्योंकि वह जानती थी उसे बहुत इफेक्ट लगते होंगे और यह सब जल्दी करना होगा। वह अपना एक मिनट भी वेस्ट नहीं करना चाहती थी। कहर वापस अपने प्रोफेशनल लुक में आ गई थी। तभी रूम में समीर आ गया। कहर ने उसे देखते हुए कहा, ईशान, आहान और विहान सो गए? समीर ने कहा, हाँ, तीनों बहुत थके हुए थे, सो गए और मैंने जो केयरटेकर्स उनके लिए हेयर की थी वह भी आ चुकी हैं और वह उनकी अच्छे से देखभाल करेगी। अब हम निकल सकते हैं। कहर ने अपना सिर हिला दिया और समीर के साथ बाहर निकल गई। कहर अपने बेटों से मिलने के लिए दूसरे रूम में आई और उन्हें सोता देखकर सुकून से बाहर चली गई। कहर और समीर लिफ्ट में थे। ग्राउंड फ्लोर पर पहुंचकर दो दोनों बाहर की तरफ जाने लगे। वही सामने से एलविश जायद के साथ बात करते हुए आ रहा था। जायद शायद एलविश को कुछ इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन बता रहा था और एलविश अपने फोन में कुछ चेक करते हुए आगे बढ़ रहा था। उसके चेहरे पर इस वक्त कोई भाव नहीं थे, इसलिए उनका ध्यान सामने की तरफ नहीं था। वही कहर भी समीर से बातें करते हुए बाहर की तरफ आ रही थी, क्योंकि दोनों को ड्रमनोज दास से मिलने के लिए किसी प्लान और स्ट्रांग मोटिव की जरूरत थी। एलविश अंदर की तरफ आ रहा था और कहर बाहर की तरफ जा रही थी, लेकिन कहर ने सिर पर कैप लगा रखी थी, यह उसने किसी वजह से लगाई थी। तभी एलविश और कहर एक दूसरे के सामने से गुंजरने लगे। तभी कहर का हाथ एलविश के टकरा गया और एलविश के हाथ से फोन छुटकर गिर गया। एलविश ने तिरछी नजरों से कहर की तरफ देखा, लेकिन कर उसके सामने से निकाल कर चली गई, क्योंकि वह समीर से बातें करने में बिजी थी और उसे रिलायंस नहीं होगा कि उसने क्या किया है। एलविश कहर का फेस नहीं देख पाया था क्योंकि कहर का फेस कैप से कवर था। एलविश की आंखें गुस्से से लाल हो गई। जायद कहर को पीछे से देख रहा था। Who is this girl, इसे पता भी है इसने क्या किया है? जायद ने एलविश की तरफ देखा। एलविश इस वक्त गुस्से में नजर आ रहा था। एलविश की आंखें सर्द थी। तभी वहां के एक स्टाफ ने फोन उठाकर एलविश की तरफ करते हुए कहा, सॉरी सर। एलविश आगे की तरफ बढ़ गया और जायद ने स्टाफ के हाथ से फोन लिया और फिर उसे वहां से जाने के लिए कहा। स्टाफ ने अपना सिर हिलाया और वहां से चला गया। जायद ने मन ही मन सोचा, कौन थी यह लड़की जिसने पलट कर एक बार भी पीछे नहीं देखा। एलविश को यहाँ सब जानते थे और अगर जिसने भी एलविश को देखा वह उसे जरूर ग्रीट कर कर जाता था। वही कहर और समीर कार में बैठकर वहां से निकल गए। वही ईशान, आहान और विहान सो रहे थे और उनकी केयरटेकर भी आ गई थी, लेकिन जब उसने तीनों बच्चों को सोता हुआ देखा तो वह फोन पर किसी से बातें करने लगी। एलविश अपने कमरे में गया और फिर सीधा शावर लेने चला गया। जायद रूम में जैसे ही एंटर हुआ, एलविश कानों में एलविश की आवाज गई, I need a new phone in just ten minutes. Zayed हैरान हो गया। जायद कुछ बोलता उससे पहले ही एलविश बाथरूम के अंदर चला गया। जायद ने खुद से कहा, इस फोन में क्या प्रॉब्लम हो गई, अभी परसों ही तो खरीदा था, लेकिन अब वह कुछ नहीं कर सकता था, इसलिए उसने एलविश के लिए फोन ऑर्डर कर दिया। कहर और समीर एक ही कार में जा रहे थे। असल में उन्हें शहर से थोड़ा दूर जाना था, वह इलाका शांत था। ड्रमनोज दास का घर वही था। कहर बाहर देख रही थी और उसकी आंखों में नमी थी। उसने कभी नहीं सोचा था कि वह वापस लौटेगी। उसे अपनी फैमिली की याद आ रही थी। वह कैसे होंगे, कि हाल में होंगे, उसे कुछ नहीं पता था। उसके भी एक नॉर्मल लड़की की तरह सपने हुआ करते थे। वह भी पढ़ लिख कर कुछ बनना चाहती थी, लेकिन उसकी जिंदगी ने उसे कहां से कहां पहुंचा दिया था। एलविश शावर लेकर बाहर आया। उसने लोअर बॉडी पर टावल लपेट रखा था। एलविश ने सामने देखा था तो टेबल पर आईफोन की लाइन लगी हुई थी। एलविश ने सभी फोन की तरफ देखा और एक फोन को उठाकर देखने लगा। तभी एलविश ने वह फोन जोर से जमीन पर पटक दिया और उसे फोन के दो हिस्से हो गए। जायद नॉर्मली खड़ा था। एलविश एक के बाद एक फोन उठाकर गुस्से से जमीन पर पटक रहा था और सभी फोन के दो हिस्से हो रहे थे। तभी एलविश ने एक और फोन उठाकर जमीन पर पटका, लेकिन उसे फोन के दो हिस्से नहीं हुए। एलविश ने अपनी कोल्ड वॉइस में कहा, दस वन। जायद ने कहा, ओके। उसके बाद एलविश को सम वैसा ही फोन लाकर दिया गया और बाकी वहां के सारे गंध को साफ कर दिया गया। कुछ देर जायद ने वहां पर बिजनेस से रिलेटेड बात की और फिर वहां से चला गया। एलविश अपने लैपटॉप पर काम करने लगा। एलविश शर्टलेस था, उसने सिर्फ ट्राउजर पहन रखा था और सीरियस लुक में वह कयामत लग रहा था। एलविश के आंखों के सामने उस लड़की का उसे धक्का मारना याद आ रहा था। उसने मुड़कर उसे सॉरी भी नहीं कहा। ड्रमनोज दास का कहर और समीर पिछले टू घंटे से वेट कर रहे थे, लेकिन गॉड उन्हें अंदर नहीं जाने दे रहा था। समीर और कहर बाहर बैठकर ही उनका वेट कर रहे थे। ड्रमनोज दास अब किसी से नहीं मिलते थे, लेकिन कहर का उनसे मिला बहुत जरूरी था और वह किसी भी हद तक जाने के लिए राजी थी। अगर उसे दो क्या ट्वेंटी फोर घंटे भी वेट करना पड़ेगा तो वह करेगी। वह अपने बच्चों के लिए कुछ भी कर सकती थी। कहर ने समीर की तरफ देखा और बोली, समीर I think तुम्हें अब जाना चाहिए। समीर ने कहा, मैं तुम्हारे साथ ही रहूंगा और मैं यहाँ से कहीं नहीं जाने वाला। ऐसे ही उनका वेट करते करते फाइव घंटे हो गए थे और गार्ड ने कई बार उन्हें वहां से जाने के लिए कहा, लेकिन कर तो अपनी जिद पर खड़ी हुई थी कि उसे ड्रमनोज दास से मिलना ही है।
समीर ने भी कहर को कई बार कहा कि वह कल आकर उनसे मिलेंगे, लेकिन कहर यहाँ से उठने के लिए तैयारी नहीं थी। वही विहान सोकर उठ चुका था और अपनी मम्मा को ढूंढ रहा था। विहान अपनी मम्मा को ढूंढते ढूंढते रूम से बाहर आ गया। विहान ने कहर को आवाज देते हुए कहा, मम्मा मम्मा मम्मा। विहान ने कॉरिडोर में देखा तो कोई नहीं था। कहर जिस फ्लोर पर रूम बुक किए थे वह वीआईपी था, इस वजह से वहां पर स्टाफ सिर्फ बुलाने पर ही आते थे। प्राइवेसी की वजह से वहां पर कोई आता नहीं जाता था, क्योंकि उस फ्लोर पर रहने वाले लोगों को डिस्टर्बेंस बर्दाश्त नहीं थी। विहान ने रूम की तरफ आमने सामने दो रूम थे और दोनों का नंबर से ही था और विहान को याद नहीं आ रहा था कि उसके रूम का नंबर कितना था। विहान ने अपने छोटे हाथों को चिन पर रखा और सोचने लगा, मेरा रूम नंबर कौन सा है। फिर विहान ने अपने कदम लेफ्ट साइड वाले रूम की तरफ बढ़ा दिए और फिर डोर ओपन करके अंदर चला गया। विहान ने अपने छोटे छोटे हाथों को अपनी कमर पर रखा और पूरे रूम घूरने लगा और इंटीरियर डिजाइन देखकर बोला, देखा मैं कभी अपना रूम पहचान में गलती कर ही नहीं सकता हूँ ना, मैं स्मार्ट बच्चा। विहान पूरे घमंड में फ्लैट को देखने लगा। वही टू घंटे बाद केयरटेकर उठी। सबीना ने उधर उधर देखा तो दो बच्चे सो रहे थे, लेकिन एक गायब था। ये देखकर तो उसके साथ रुक गई और उसने जल्दी से इधर उधर चेक किया। सबीना ने तीसरा बच्चा बहुत ढूंढा लेकिन उसे नहीं मिल रहा था। उसने पूरा फ्लैट चल मारा था। सबीना की आंखों में आंसू आ गए। वह इतनी बड़ी बेवकूफी कैसे कर सकती है, वह कैसे सो गई, अब उसका क्या होगा, तीसरा बच्चा कहाँ गया, उसे अब फोन कर कर अपनी बॉस को बताना होगा। सबीना ने कांपते हाथों से फोन निकाला और उस पर कहर का नंबर डायल कर दिया। जैसे जैसे फोन की रिंग जा रही थी वैसे वैसे सबीना का डर की वजह से उसका दिल जोरों से धड़क रहा था। कहर ने अपना फोन देखा और सबीना का देखा तो उसे ईशान, आहन और विहान की याद आ गई। कर जानती थी कि उसके बच्चों से मिस कर रहे होंगे, खासकर विहान। तभी कहर ने फोन पिक कर लिया, लेकिन कुछ देर तक दूसरी तरफ से कोई आवाज नहीं आई तो कहर के भाव बदल गए। कहर ने कहा, सबीना what happened. तभी कहर के कानों में सबीना की दोबारा आवाज गई और उसने कहा, मैं विहान बाबा गायब हैं। कहर के भाव गंभीर हो गए। कहर ने कहा, ये क्या बकवास कर रही हो तुम सबीना, विहान कहाँ हैं? सबीना ने घबरा कर कहा, मैं विहान बाबा पूरे फ्लैट में नहीं है और मैंने उन्हें हर जगह ढूंढ लिया लेकिन वह नहीं मिल रहे। कहर के हाथ से फोन छूट गया और उसकी आंखों में आंसू आ गए। कहर को ऐसे देखकर समीर ने पूछा, व्हाट? कहर ने घबरा कर कहा, समीर विहान गायब हैं। कहर अपनी कार की तरफ भागी। कहर की आंखों में आंसू थे। कहर जल्दी से होटल पहुंची और जल्दी से अंदर की तरफ भागी। उसके बच्चों के लिए ये शहर नया था और उनको कुछ ज्यादा पता भी नहीं था। उसे विहान की बहुत फिक्र हो रही थी। कहर जैसे ही रूम में पहुंचे उसने सबसे पहले सबीना को खींचकर थप्पड़ मारा और चिल्लाते हुए बोली, इतनी लापरवाह कैसे हो सकती हो, मेरा बेटा कहाँ गया? भाई की तुम्हें बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी अगर मेरा बेटा मुझे नहीं मिला तो। सबीना डर गई और उसने कहर के पैर पकड़ लिया और बोली, मैं मुझे माफ कर दीजिए, विहान बाबा नहीं मिल रहे, प्लीज पहले आप उन्हें ढूंढिए। समीर ने कहर को शांत किया। कहर ने गुस्से से यहाँ के मैनेजर को कॉल किया और उसके बाद विहान को ढूंढने का काम शुरू हो गया। पूरा होटल में विहान को ढूंढा जा रहा था। होटल के हर रूम को चेक किया जा रहा था। वहीं एलविश के फ्लैट के अंदर एलविश लगभग थ्री घंटे से कॉन्फ्रेंस मीटिंग कर रहा था। वह अपने स्टडी रूम में था। उसने अपना हेडफोन निकालकर टेबल पर रखा और फिर अपने फोरहेड पर टेप किया। उसे कॉफी की तलब हो रही थी। इस फ्लैट में वह अकेला रह रहा था, इसलिए यहाँ पर कोई मेड नहीं थी क्योंकि वह कोई डिस्टर्बेंस नहीं चाहता था। एलविश ने अपना लैपटॉप बंद किया। एलविश अपनी जगह से खंगा और स्टडी रूम से बाहर आ गया और किचन की तरफ जाने लगा। एलविश जैसे ही किचन में पहुंचा उसकी आंखें फटी की फटी रह गई और उसके बाद उसका फेस सर्द हो गया। एलविश की आंखों में गुस्सा उतर आया। उसके किचन की हालत बहुत खराब थी। फ्रिज खुला हुआ था और रेफ्रिजरेटर से सारा सामान बाहर फैला हुआ था। एलविस की आंखें तीखी हो गई। उसे साफ सफाई बहुत पसंद थी। तभी एलविश ने चारों तरफ अपनी नजरें घूम कर देखा। हर जगह खाने का सामान फैला हुआ था। ये देखकर तो एलविश का सिर घूम गया। एलविश को महसूस हो गया था कि उसके घर में कोई तो है। एलविश को अपने कमरे से कुछ आवाज सुनाई दी। एलविश ने अपने कदम उसे तरफ बढ़ा दिए। एलविश इस वक्त बहुत गुस्से में था। उसके घर की हालत ऐसी थी जैसे कोई उस फ्लैट में रहता ही ना हो। एलविश ने जैसे ही अपने रूम में कदम रखा उसकी आंखें फटी की फटी रह गई। उसका रूम भी बहुत गंदा था। हर चीज इधर उधर फैली हुई थी। कोई भी चीज अपनी जगह पर नहीं थी। अपने रूम की ऐसी हालत देखकर एलविश का दिमाग खराब हो गया और उसने अपने होंठ भींच लिए। तभी उसकी नजर बेड पर गई। एलविश की आंखें छोटी छोटी हो गई। बेड के साइड एक बच्चा बैठा हुआ था। उस बच्चों की पीठ एलविश की तरफ थी और उसे बच्चों ने कैप लगा रखी थी। एलविश ने खुद से कहा, ये बच्चा मेरे रूम में क्या कर रहा है और यह यहाँ आया कैसे? एलविश ने सर्द लहजे में कहा, तुम कौन हो और मेरे रूम में क्या कर रहे हो? लेकिन वह बच्चा कोई रिस्पांस नहीं दे रहा था। एलविश के भाव बदल गए। एलविश ने अपने कम बेड की तरफ बढ़ा दिए। उसके कमरे में एक बच्चा क्या कर रहा था? एलविश ने उस छोटे से बच्चे को देखा जिसने कान में हेडफोन लगा रखा था और बैठकर फ्रेंच फ्राइज खा रहा था। एलविश ने पीछे से उसके कान से हेडफोन निकले और अपनी सर्द आवाज में बोला, हुआ यू? वह बच्चा चौंक गया और उसकी आंखें छोटी छोटी हो गई। उसे बच्चों ने मन ही मन कहा, इतनी भयंकर की आवाज किसकी है? एलविश ने हल्के गुस्से से में कहा, तुम यहाँ क्या कर रहे हो और तुमने ये रूम का क्या हाल बना रखा है? तभी विहान की भौहें तन गई। विहान एटीट्यूड के साथ खंगा हुआ और एलविश की तरफ टर्न हुआ और एटीट्यूड से अपने छोटे छोटे हाथों को कमर पर हाथ रखा। एलविश ने उस छोटे से बच्चे का एटीट्यूड देखा, लेकिन अभी तक वह उसका चेहरा नहीं देख पाया था क्योंकि उस बच्चे ने कैप लगा रखी थी। विहान ने अपने छोटे हाथों से कैप को पकड़ कर पीछे किया और फिर एलविश की तरफ गुस्से से देखा और बोला, भैया आप हैं कौन और मेरे रूम में क्या कर रहे हैं? एलविश हैरान हो गया, कौन है ये बच्चा और उसके रूम में घुसकर उसके बेड पर चढ़कर उसे पूछ रहा है कि वह यहाँ क्या कर रहा है। लेकिन तभी विहान ने एलविश को घूरते हुए कहा, एक मिनट, तुम भैया नहीं अंकल हो। एलविश की आंखें छोटी छोटी हो गई। एलविश ने घूरते हुए कहा, क्या कहा तुमने? विहान ने अपनी चिन पर हाथ रखा और जैसे वह कुछ सोच में हो। एलविश ने अपनी एक आईब्रो उठाकर विहान की तरफ देखा। विहान ने फुल एटीट्यूड में कहा, अंकल कहा आपको, क्योंकि आप भैया तो कहीं से लगता नहीं हो। एलविश ने गुस्से से कहा, मैं तुम्हें अंकल दिखता हूँ। विहान एटीट्यूड में कहा, आप बूढ़े देखते हैं लेकिन फिर भी मैंने आपको अंकल कहा, मुझे आपको दादाजी कहना चाहिए। एलविश की लेफ्ट साइड की आईब्रो ऊपर की तरफ हो गई, वही विहान की आईब्रो लेफ्ट साइड के ऊपर की तरफ हो गई। ये दोनों का एक साथ ही हुआ था और दोनों एक दूसरे को घूर रहे थे। एलविश ने मन ही मन अपने सामने उस छोटे से बच्चे को घूरते हुए कहा, किसकी औलाद है ये, किसकी औलाद है ये? उसने इतना घमंडी बच्चा पहली बार देखा था जिसका घमंड कद से ज्यादा बड़ा था। एक तो न जाने ये बच्चा उसके रूम में कर क्या रहा है और आया कहाँ से। कहीं यह उसका दुश्मनों की चाल तो नहीं, यह एक ट्रैप भी हो सकता है। विहान ने एलविश को घूरते हुए बोला, अंकल ये बैड मैनर्स होते हैं, आप बिना पूछे मेरे रूम में आए कैसे? क्या आपको कभी किसी ने मैनर्स नहीं सिखाए कि विदाउट परमिशन किसी के रूम में नहीं घुसते? आप तो इतने बड़े बूढ़े हैं। एलविश ने गुस्से से विहान को देखा, वह बूढ़ा दिखता है। विहान की बातों को सुनकर एलविश के भाव कठोर हो गए और उसने मिरर में खुद को देखा। एलविश को मिरर में देखते देखकर विहान ने भी मिरर में देखा और बोला, अंकल आप सच में बूढ़े हैं ना, हेयर कलर करने से कोई यंग नहीं हो जाता। एलविश ने खुद को ध्यान से देखा और फिर मन में बोला, वह कहीं से बूढ़ा नहीं लगता। एलविश ने विहान को घूरते हुए कहा, मेरे नेचुरल हेयर हैं और बच्चे तुम्हें अपनी आंखों का टेस्ट करने की जरूरत है। विहान ने अपनी भौहें उठाते हुए कहा, अंकल मेरी आंखें बिल्कुल ठीक हैं, आप इतने भी स्मार्ट नहीं जितने खुद को समझते हैं। मेरे डैडा बहुत हैंडसम हैं और आपको इतने बड़े होकर आपको मैनर्स नहीं है कि बच्चे से कैसे बात की जाती है। एलविश ने कहा, ये पिद्दी सा कितना बोलता है। एलविश ने सर्द लहजे में कहा, बच्चे तुम खुद को ओवर स्मार्ट समझते हो। एलविश आगे अपनी बात पूरी करता है, उससे पहले ही विहान ने टोकते हुए कहा, इसमें समझना क्या है, मैं ओवर स्मार्ट हूँ। अगर आपको नहीं दिखता है तो वह आपकी प्रॉब्लम है अंकल, मेरी नहीं। विहान ने एटीट्यूड से कहा। एलविश हैरान हो गया, उसने पहली बार ऐसा बच्चा देखा था, इसके कद से ज्यादा तो इसका आईक्यू लेवल है। एलविश ने घूरते हुए कहा, तुम्हें नहीं लगता कि तुम कुछ ज्यादा बोलते हो बच्चे?
अंकल मैंने ज्यादा कुछ नहीं बोला, अगर आपको ऐसा लगता है तो आप अपने कान बंद कर लीजिए, सिंपल। एलविश ने मन ही मन सोचा, कितनी तेज जुबान है इस बच्चों की। अंकल आपको नहीं लगता कि आपको मेरे रूम से जाना चाहिए? अगर मेरी मम्मा को पता चल गया तो वह बहुत गुस्सा करेगी। विहान ने एलविश को घूरते हुए कहा, अंकल आज के बाद आप किसी के रूम में नॉक करके आइएगा। अचानक की एलविश ने विहान को उठा लिया। विहान ने छटपटाते हुए कहा, मुझे उतारो अंकल, यह आप क्या कर रहे हैं अंकल? एलविश ने कहा। विहान का फेस ध्यान से देखा और बोला, तुम मेरे रूम से बाहर निकलो। विहान ने गुस्से से कहा, बुरे अंकल छोड़ो मुझे, वरना मैं मम्मा से शिकायत कर दूंगा। मेरी मम्मा बहुत ज्यादा डेंजरस है, वह आपको छोड़ेंगे नहीं, आप मेरा किडनैप कर रहे हैं। विहान अपने छोटे छोटे हाथों से एलविश को मरने लगा। विहान ने एलविश के बाल पकड़ लिया और खींचते हुए बोला, बूढ़े अंकल मुझे छोड़ो वरना मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। एलविश ने विहान को गुस्से देखा और बोला, तुम शैतान बच्चे, अगर अभी तुमने मेरे बालों को नहीं छोड़ा तो मैं तुम्हें फेंक दूंगा। विहान एलविश के बालों को पकड़कर लटक गया और दूसरे हाथ से एलविश का कान पकड़ लिया। विहान ने गुस्से से कहा, बूढ़े अंकल आपको क्या लगता है कि आप मुझे किडनैप कर लेंगे? मेरी मम्मा बस अभी आती ही होगी और वह आपको खूब पिटेगी। एलविश हैरानी से शैतान बच्चे को देख रहा था। एलविश ने गुस्से से डांटते हुए कहा, मेरे बाल और कान छोड़ो, तुम शैतान बच्चे। विहान ने भी गुस्से से चिल्लाते हुए कहा, बुरे अंकल मैं आपको छोड़ूंगा नहीं, आपने बच्चा समझकर मुझे इंडस्टीमेट कर दिया। एलविश ने मन ही मन खुद से कहा, शायद उसने सच में से बच्चे को इंडस्टीमेट कर लिया। कौन है इसकी माँ? क्या खाकर ऐसा शैतान बच्चा को पैदा किया है? वह पहली बार ऐसे अद्भुत बच्चे से मिला था। एलविश परेशान हो गया था क्योंकि विहान ने उसकी नाक में दम करके रख दिया। एलविश और विहान एक दूसरे को गुस्से से घूर रहे थे जैसे दोनों के बीच जंग छिड़ने वाली हो। वही कहर विहान के लिए बहुत परेशान थी। वह लोग हर फ्लैट को चेक कर रहे थे लेकिन अभी तक विहान नहीं मिला था। कहर बहुत घबरा गई थी। कहर के दिमाग में बुरे बुरे ख्याल आ रहे थे। कहर की आंखों में आंसू थे। तभी होटल के मैनेजर ने आकर करह और समीर से कहा, हमने पूरा फ्लैट छाल मार लेकिन हमें आपका बच्चा नहीं मिला। कहर गुस्से से खड़ी हुई और मैनेजर की तरफ देखते हुए बोली, अगर मुझे मेरा बेटा नहीं मिला तो फिर मैं आप लोगों पर केस कर दूंगी और मुझे पता है कि मेरा बेटा यही है, आप लोगों ने ठीक से चेक नहीं किया। केस की बात सुनकर मैनेजर थोड़ा घबरा जाता है क्योंकि वह नहीं चाहता था कि उसके होटल का नाम खराब हो। लखनऊ का सबसे फेमस होटल था। कहर ने गुस्से से कहा, क्या आप लोगों ने सीसीटीवी चेक की? तुम्हारा स्टाफ इतनी लापरवाही से काम करता है कि एक बच्चा तुम लोगों की नाक के नीचे से निकाल कर और तुम लोगों को भनक भी नहीं लगी। मैनेजर आशीष ने रिस्पेक्टफुली कहा, मैं सीसीटीवी फुटेज चेक करवाता हूँ। वहीं कुछ देर बाद कहर समीर कंट्रोल रूम में थे जहां पर सीसीटीवी फोटो चल रही विहान रूम से निकलने के बाद कहर को ढूंढ रहा था। ये देखकर कहर की आंखें भर गई। कहर जानती थी कि विहान को उठने के बाद कहर अपने सामने चाहिए ही चाहिए, उसकी मम्मा उस समय उसके पास होनी चाहिए। तभी कहर ने देखा उसका बेटा वापस रूम में जा रहा था। तभी वह रुक गया। उसके बाद विहान सामने वाले रूम चला गया। कहर ने रूम नंबर देखा, दोनों रूम नंबर सेम थे। कहर ने गुस्से से मैनेजर की तरफ देखा और लगभग चिल्लाते हुए बोली, आप सबने कहा कि आपने हर एक रूम चेक कर लिया और मेरा बेटा रूम के सामने वाले फ्लैट में कंफ्यूजन से चला गया, तुम लोग इतनी लापरवाही से काम करते हो। तभी मैनेजर आशीष ने कहा, सॉरी मैम, बट हम उसे रूम को चेक नहीं कर सकते। कहर ने गुस्से से कहा, वाई यहाँ मेरा बेटा नहीं मिल रहा। आशीष ने कहा, मैम असल में वो एक यहाँ के सबसे अमीरजादे का रूम है और उसे डिस्टर्बेंस बिल्कुल पसंद नहीं है। उसने वार्निंग दी गई कि कोई भी उसके रूम में विदाउट परमिशन नहीं आ सकता। कहर ने गुस्से से कहा, परमिशन my foot. इतना कहने के बाद कहर कंट्रोल रूम से निकली और गुस्से से आग बबूल होकर उस रूम की तरफ बढ़ गई। कहर इस वक्त बहुत गुस्से में थी। कहर ने उस फ्लैट को देखा और गुस्से से के एन ओ के किया, लेकिन जब दरवाजा नहीं खुला तो कहर ने जोर से दरवाजे पर मारा, लेकिन उसने देखा कि दरवाजा ठीक से लॉक नहीं था। कहर बिना सोचे समझे दरवाजा धड़ाम से खोला और अंदर घुस गई। समीर भी कहर के पीछे आने लगा क्योंकि वह जानता था कि कहर अपने बच्चों के मामले में अपना शुद्ध बुद्ध को देती थी। अपने बच्चों के मामलों में वह एग्रेसिव हो जाती थी। कहर ने अंदर का माहौल देखा तो उसकी आंखें फटी की फटी रह गई। सारा सामान इधर उधर बिखरा हुआ था। ये देखकर कर कहर का दिल घबरा गया और उसके चेहरे पर डर उभर आया। वह अपने कदम अंदर की तरफ बढ़ने लगी। कहर ने फ्लावरवास उठा लिया। वही विहान एलविश के कान और बाल पड़कर लटका हुआ था और एलविश उससे अपने बालों को चुरा रहा था, लेकिन विहान एक जिद्दी बच्चे की तरह लटका हुआ था। एलविश ने गुस्से से डांटते हुए विहान को कहा, तुम शैतान बच्चे, मेरे बाल छोड़ो। विहान ने गुस्से से कहा, बूढ़े अंकल, मैं आपको नहीं छोड़ने वाला। एलविश परेशान हो गया था। विहान ने उसकी नाक में दम करके रख दिया था। वही जब कहर ने किसी आदमी के गुस्से भरी आवाज सुनी तो वह जल्दी जल्दी से अपने कदम बढ़ाने लगी। कहर को विहान की आवाज सुनाई दी। कहर ने लिविंग हॉल में आ गई और उसने सामने देखा तो दंग रह गई। एक हटा कटा आदमी उसके सामने खड़ा था। उस आदमी की बैक उसकी तरफ थी। इस वक्त एलविश शर्टलेस था। कहर ने गुस्से से चिल्लाते हुए कहा, ओ मिस्टर। एलविश और विहान के कान खिंगे हो गए। विहान ने जब अपनी मम्मा की आवाज सुनी तो जोर से चिल्लाते हुए बोला, मम्मा मम्मा मम्मा। एलविश ने जब विहान को मम्मा मम्मा करते हुए सुना तो मन ही मन बोला, इसकी माँ की ही कमी रह गई थी। एलविश बहुत गुस्से में था। एलविश गुस्से से पलटा। वही विहान अभी भी एलविश के बाल और कान पड़कर लटका हुआ था। कहर ने जब यह नज़ारा देखा तो उसका मुंह खुला का खुला रह गया। वह अभी भी एल्विश का फेस नहीं देख पाई थी क्योंकि विहान सामने जो लटका हुआ था, और कहर यह भी देख सकती थी कि उसके बेटे ने उस आदमी का कान और बाल पकड़ रखे थे। विहान ने कहा, मम्मा मैंने इन गंदे अंकल को पकड़ रखा है, आप जल्दी आइए, ये बुरे अंकल जबरदस्ती हमारे घर में घुस गए। कहर विहान की पीठ देख सकती थी और विहान की बातों को सुनकर उसे हैरानी हुई। उसके बेटे को गलतफहमी हो गई थी। उसके बेटे को लग रहा था ये फ्लैट उनका है। वही समीर भी आ गया और अंदर का नजारा देखकर वह भी दंग रह गया और उसने विहान की बातें भी सुन ली थी। समीर ने मन ही मन कहा, ये छोटा शैतान ये बंदर की तरह क्यों लटका हुआ है। वह समझ गया था कि विहान को लग रहा है कि यह उनका फ्लैट है। समीर ने कहा, विहान छोड़ो उन्हें। तभी विहान ने कहा, डैडा आप आ गए, आप जल्दी आए, मैंने इन बूढ़े गंदे अंकल को पकड़ रखा है। विहान की बात सुनकर समीर को हंसी आ गई। कहर ने समीर को घूरा लेकिन फिर भी उसने खुद को कंट्रोल किया और मन ही मन सोचा, छोटा फाइटर कैसे उसे आदमी को पकड़ लटका हुआ है। समीर उस आदमी के दर्द को इमेजिन भी नहीं कर सकता क्योंकि विहान उसके बाल और कान पड़कर लटका हुआ था। कोई और आदमी होता तो अभी तक उसने विहान को फेंक दिया होता। तभी एल्विश ने कहा, बस उसके बाप की कमी थी। एल्विश ने गुस्से से कहा, अपने बेटे को संभालो। कहर आगे बढ़ी। कहर ने विहान से कहा, विहान अंकल को छोड़ो। विहान ने कहा, लेकिन मम्मा। कहर ने डांटे हुए कहा, विहान छोड़ो उन्हें। अपनी मम्मा की डांट सुनकर विहान ने एल्विश का कान छोड़ दिया। एल्विश का कान रेड हो गया था। विहान ने धीरे से एल्विश के बाल छोड़ दिए। एल्विश ने गुस्से से विहान को तुरंत उतार दिया। एल्विश की गुस्से से भारी लाल आंखों को देखकर विहान डर गया। कहर ने जब उस शख्स का फैंस देखा तो दंग रह गई। उसके पर जहां थे वहीं ठहर गए। उसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं हो रहा था। कहर का धक्का लगा था। एल्विश ने गुस्से से कहा, अपने बच्चों को लो और यहाँ से दफा हो जाओ। एल्विश की डांट सुनकर विहान की आंखों में आंसू आ गए। एल्विश को इतने गुस्से में देखकर विहान मुंगा और कहर की तरफ भागा और रोते हुए बोला, मम्मा। एल्विश ने अपना सिर उठाकर सामने देखा। एल्विश की आंखें बड़ी बड़ी हो गई। एल्विश भी दंग रह गया और कुछ पल के लिए अपनी जगह पर थम गया। एल्विश कहर को देखने लगा। उसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं हो रहा था। कहर और एल्विश दोनों दूसरे को देख रहे थे और उनके आसपास की चीज थमसी गई थी। विहान भागता हुआ गया और कहर के पैरों से लिपट गया, लेकिन कहर तो पत्थर की तरह खड़ी थी। समीर ने जब कहर को ऐसे से देखा तो कहर को आवाज दी, लेकिन कहर को तो जैसे कुछ सुन नहीं रहा था। विहान ने रोते हुए कहा, मम्मा। विहान ने समीर की तरफ देखा और बोला, डैडा। समीर आगे बढ़ा और उसने विहान को गोद में उठा लिया। समीर भी हैरानी से कहर और उस अनजान शख्स को देख रहा था। कहर के सामने फाइव साल पहले की सारी यादें एक बार फिर घूम गई। कहर की आंखों से आंसू लुढ़क कर उसके गाल पर आ गए। आज मैं बहुत उदास हूँ। टेन बजे मेरा मूड खराब हो गया और मुझे बुरा फील हो रहा है।
विहान भागता हुआ गया और कहर के पैरों से लिपट गया, लेकिन कहर तो पत्थर की तरह खड़ी थी। समीर ने जब कहर को ऐसे से देखा तो कहर को आवाज दी, लेकिन कहर को तो जैसे कुछ सुन नहीं रहा था। विहान ने रोते हुए कहा, मम्मा। विहान ने समीर की तरफ देखा और बोला, डैडा। समीर आगे बढ़ा और उसने विहान को गोद में उठा लिया। समीर भी हैरानी से कहर और उस अनजान शख्स को देख रहा था। कहर के सामने फाइव साल पहले की सारी यादें एक बार फिर घूम गई। कहर की आंखों से आंसू लुढ़क कर उसके गाल पर आ गए। अब आगे कहर और एलविश एक दूसरे के आमने सामने थे। एलविश की आंखों में गुस्सा भरा हुआ था। कहर ने जल्दी से अपने आंसू पोछे, तभी कहर के कानों में विहान के रोने की आवाज गई। कहर ने जल्दी से उस तरफ देखा और फिर समीर से विहान को लिया और उसे अपने सीने से लगाते हुए चुप कराने लगी। कहर ने विहान के सिर पर हाथ फेरा और फिर इसके दोनों बालों को चुमते हुए बोली, मम्मा ने कितनी बार बोला है ना कि ऐसी शैतानियां मत किया करो। समीर ने एलविश की तरफ देखा और फिर उसकी तरफ बढ़ते हुए बोला, सॉरी सर, मेरे बेटे ने आपका जो भी नुकसान किया है मैं पे कर दूंगा। एलविश ने अपने हाथों की मुट्ठियां कस ली और उसके जबड़े टाइट हो गए। देखिए सर, मेरे बेटे को गलतफहमी हो गई थी और उसने जैसा भी बिहेव आपके साथ किया उसके लिए I am really really sorry. वह गलती से यहाँ आ गया, उसे लगा कि यह हमारा फ्लैट है, असल में हम आपके सामने वाले फ्लैट में आज ही शिफ्ट हुए हैं। एलविश ने अभी तक एक शब्द नहीं कहा था। एलविश ने गुस्से से कहर की तरफ देखा और फिर बोला, तुम्हारा बेटा बहुत ही बदतमीज है। कहर ने विहान को और जोर से विहान को गले लगा लिया और फिर बोली, देखिए मिस्टर, मेरा बेटा बदतमीज नहीं है, उसे बस गलतफहमी हो गई थी, वरना वह ऐसा कभी बीएफ नहीं करता। कहर कुछ भी सुन सकती थी लेकिन अपने बेटों के खिलाफ एक शब्द भी नहीं। आपका जो भी नुकसान हुआ है हम उसे भर देंगे। एलविश की आंखें गुस्से से लाल हो गई। समीर ने अपना हाथ आगे बढ़ाया और बोला, आपने मेरे बेटे का इतनी देर तक ख्याल रखा, उसके लिए शुक्रिया। एलविश ने अपने हाथों की मिशन और ज्यादा टाइट कर ली। एलविश ने अपना हाथ आगे नहीं बढ़ाया। समीर ने मन ही मन सोचा, कितना रूड इंसान है। तभी वहां जायद आ गया। जायद ने जब अंदर का नजारा देखा तो उसकी आंखें फटी की फटी रह गई। क्या वह कहीं गलत जगह गया था? यह उसके दोस्त के फ्लैट था ना, उसके फ्लैट पर इतनी ज्यादा गंदगी, पूरा फ्लैट तहस नहस हो रखा था। जायद ने एक आदमी और एक औरत को देखा और उसने उनके साथ बच्चा भी था। जायद सिर्फ इतना देख सकता था कि उसका दोस्त बहुत गुस्से में था, वह गुस्से से खोल रहा था। उसने आज से पहले भी एलविश को सिर्फ इतना गुस्से में सिर्फ एक दो बार ही देखा था। इस वक्त वह ऐसा था जैसे किसी को जलाकर राख कर देगा। ऐसा भी क्या हो गया कि उसका दोस्त इतने गुस्से में था। पर जायद इतना तो समझ गए थे कि माहौल गर्म था। एलविश गुस्से से कहर को घूर रहा था और कहर विहान को लेकर पलट गई और वहां से बाहर जाने लगी। अब कहर एक पल यहाँ नहीं रुकना चाहती, बस उसके जख्म ही हरे हो रहे थे। कहर ने कहा, समीर लेट्स गो। समीर ने कहा, ओके। इतना कहने के बाद समीर भी कहर के पीछे चल दिया। विहान ने अपना सिर उठाकर एलविश की तरफ देखा, इसका मतलब कि वह गलती से इन बूढ़े अंकल के घर में आ गया था। कहर अपने फेल्ट में जल्दी से गई, समीर को कहकर रवैया समझ नहीं आ रहा था। एलविश ने गुस्से से सामने लगा एलसीडी उठाकर गुस्से में जमीन पर पटक दिया और वह एलसीडी चकनाचूर हो गया। एलविश से अपना गुस्सा कंट्रोल नहीं हो रहा था, एलविश तोड़फोड़ कर रहा था। जायद ने हैरान हो गया था, उसने पहली बार एलविश को अपना आप ऐसे खोते हुए देखा था। एलविश इस वक्त बौखलाया हुआ शेर नजर आ रहा था, अगर कोई भी उसके आसपास गया तो न जाने उसका क्या होगा और जायद को भी डर लग रहा था। जायद ने हिम्मत करके कहा, what happened, इतना गुस्सा क्यों? एलविश ने गुस्से से कहा, इसके लिए मुझे छोड़कर गई थी। जायद कंफ्यूज हो गया। जायद ने कहा, कौन छोड़कर? कहते कहते जायद रुक गया। जायद ने हैरानी से कहा, ये लड़की कहीं वही तो नहीं? एलविश ने गुस्से से कहा, हाँ मेरी बीवी, हा हा हा, ये औरत मेरी बीवी है। एलविश ने टेबल को जोर से लात मारी और वो सीधा जाकर दीवार से लड़ा। एलविश गुस्से से चिल्लाते हुए बोला, मेरी बीवी के साथ जो आदमी था वो कोई और नहीं, उसका हस्बैंड है और इतना ही नहीं उसका एक बेटा भी है, हैप्पी फैमिली। एलविश ने गुस्से से बौखलाते हुए कहा, यह इस आदमी के लिए भाग गई थी, मेरी बीवी को आशिकाना लड़ाना था, इसलिए वह अपने पति को छोड़कर किसी और आदमी के साथ भाग गई। जायद हैरत से मन ही मान बोला, भाभी। जायद को भी गुस्सा आ गया, इस औरत की वजह से उसके दोस्त ने क्या क्या सहा है। एलविश ने सोफे पर बैठ गया, वह अभी भी गुस्से से कांप रहा था। एलविश ने सोफे के नीचे से वाइन की बोतल निकाली और उसे दांतों से खोलते हुए अपने मुंह से लगा लिया और एक ही घूंट में आधी बोतल खाली कर दी। उसके कानों में कुछ शब्द गूंजने लगे, एलविश अग्निवंशी की बीवी शादी वाली रात किसी और आदमी के साथ भाग गई, जरूर पति में ही कोई कमी होगी तभी इसकी बीवी भाग गई। कहर अपने तीनों बेटों को सीने से लगाकर बैठी थी। कहर की आंखों में आंसू थे, वो रो रही थी। कहर अपने तीनों बच्चों को गले लगाकर रो रही थी। अपनी मम्मा की आंखों में आंसू देखकर देखकर ईशान आहान और विहान तीनों ही रोने लगे और उनको वहीं दूर खड़ा पर समीर भी देख रहा था। उसे लग रहा था कहर अपने बच्चों को देखकर भावुक हो गई है, क्योंकि कहीं ना कहीं वह अपने बच्चों से बहुत ज्यादा अटैक थी, उनसे बहुत प्यार करती थी और यह बात समीर से बेहतर कौन जा सकता था, क्योंकि इतने सालों में कहर को आज तक वह समझ नहीं पाया था। वह कभी कठोर बन जाती थी तो कभी नर्म हो जाती थी और अपने बच्चों के मामले में तो वह बहुत ज्यादा सेंसिटिव थी। वही एलविश गुस्से से एक के बाद एक ड्रिंक कर जा रहा था। शायद वो भी आज एलविश को इतने गुस्से में देखकर बहुत हैरान था। एलविश ने कभी भी अपना आपा इस कदर नहीं खोया था और इन सब की वजह सिर्फ एक औरत थी जिसने उसके दोस्त की जिंदगी बर्बाद कर दी थी। एलविश की आंखों के सामने बहुत कुछ घूम रहा था, उनकी शादी और उसके बाद उसका कहर के साथ रात बिताना। और उसके बाद एलविश ने गुस्से वाइन की बोतल उठाकर जमीन पर पटक दी और चिल्लाते हुए बोला, मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, जो तुमने मेरे साथ किया है उसका भुगतान तो तुम्हें करना होगा। एलविश की आंखों में आग जल रही थी। जायद कांप गया। जायद जानता था कि जब तक भाभी उसके सामने नहीं आई थी जब तक तो सब कुछ नॉर्मल था और भाभी को उसके सामने कभी आना भी नहीं चाहिए था, लेकिन अब एलविश उन्हें इतनी आसानी से जाने नहीं देगा, बल्कि वह उनसे हर एक चीज का बदला लेगा। उसके कानों में एलविश के डरावने शब्द गूंजने लगे, जब तक वह मेरे सामने खुद से नहीं आती जब तक मैं उसकी जिंदगी जहनुम नहीं बनाऊंगा, लेकिन जिस दिन वह मेरे सामने आ गई उसे दिन से उसकी जिंदगी जहनुम बन जाएगी। अच्छा होगा कि वह मेरे सामने कभी ना आए। एलविश उठकर अपने रूम में चला गया। जायद ने उसे देखा लेकिन कुछ नहीं कहा, क्योंकि वह जानता था कि इस वक्त एलविश इतने गुस्से में है और उसे बुलाना मतलब कहर के मुंह में अपना सिर देना, और यह गलती वह बिल्कुल नहीं करना चाहता था। एलविश शावर के नीचे खंगा था। एलविश की आंखें बंद थी। एलविश गुस्से से कांप रहा था। उसने एक पांच जोर से वॉल पर मारा और जोर से चिल्लाते हुए बोला, तुमने मेरे साथ सही नहीं किया। कहर विहान को डांट रही थी। कहर ने कहा, विहान आज के बाद तुम उन अंकल से नहीं मिलोगे। विहान ने अपनी आंखों से मोटे मोटे आंसू बहते हुए कहा, सॉरी मम्मा। कहर विहान को डांट रही थी। वही ईशान और आहान विहान को डांट पड़ते देखकर दूसरी तरफ मुंह करके हंस रहे थे। विहान भी तिरछी नजरों से दोनों की तरफ देख रहा था। उसने मन ही मन गुस्से से कहा, तुम दोनों की बारी भी कभी आएगी और मैं भी तुम दोनों के ऊपर ऐसे ही हंसूंगा। ये दोनों मेरे भाई नहीं हो सकते, ये दोनों मेरे बड़े भाई कैसे बन गए। वही ईशान और विहान को बहुत मजा आ रहा था, क्योंकि इवान जितना छोटा था उतना ही खोटा था और जब उनको डांट पड़ती तो वह देखकर हंसता था और वह हमेशा छोटा होने का फायदा उठाकर बच जाता था और सारा इल्जाम उन पर लगा देता था। लेकिन जब आज खुद उसको डांट पड़ रही थी तो खरगोश की तरह बैठा था। ईशान और आहान को बहुत मजा आ रहा था। कहर ईशान आहान को अपने हाथों से खिला रही थी। वही विहान मुंह फुलाकर बैठा था, क्योंकि आज उसकी मम्मा ने उसे पनिशमेंट दी थी। विहान खाना नहीं खा रहा था, जिसे देख कहर ने उसे और जोर से डांट दिया तो विहान रोने लगा। समीर तुरंत उसके पास आया और उसने विहान को गोद में उठा लिया। विहान ने रोते हुए कहा, डैडा मम्मा ने डांटा, मम्मा ने मेरे को डांटा।
समीर ने कहर की तरफ बेबसी से देखा, अगर उसने उसे कुछ बोला था वह उसे भी डांट देगी, इसलिए वह विहान को लेकर बाहर चला गया। समीर विहान को लेकर लेकर नीचे चला गया और होटल से बाहर आ गया। वह विहान को खुली ठंडी हवा में ले आया था। विहान ने समीर की तरफ देखा और बोला, डैडा मैंने जानबूझकर नहीं किया था, मुझे नहीं पता था कि वह हमारा कमरा नहीं है, मुझे तो लगा कि वह हमारा काम है, इसलिए मैं गलती से चला गया था और मम्मा ने इसके लिए मुझे कितना डांटा। समीर ने कहा, उस समय तुम्हारी मम्मा बहुत गुस्से में थी। समीर ने कहा, आइसक्रीम खाओगे विहान? समीर विहान का ध्यान कहीं और लगाना चाहता था। विहान ने धीरे से कहा, डैडा इस बारे में आप मामा को मत बताना कि मैं कुछ खाया है। समीर ने ओके, मैं तुम्हारी मम्मा से नहीं कहूंगा कि तुमने कुछ खाया है। उसके बाद विहान ने समीर के गाल पर किस करते हुए कहा, लव you डड्डा। वहीं एलविश अपने कमरे की ग्लास वॉल के सामने खड़ा था और बाहर का नजारा देख रहा था और उसकी आंखें किसी पर ठहरी हुई थी। वह कोई और नहीं समीर था और समीर की गोद में विहान को एलविश अपनी सर्द निगाहों से देख रहा था। एलविश ने की आंखों में आग जल रही थी। एलविश ने अपने हाथ की मुट्ठियों को भींच लिया। एलविश अपनी गहरी आंखों से समीर को देख रहा था। वही समीर विहान को लेकर रोड क्रॉस करते हुए दूसरी साइड चल गया और वहां पर उसने आइसक्रीम कैफे से विहान के लिए आइसक्रीम ली। विहान वही बैठकर आइसक्रीम खा रहा था। समीर ने कहर और ईशान और विहान के लिए भी आइसक्रीम ली और विहान को लेकर वापस होटल आ गया। एलविश अभी भी अपनी ग्लास वॉल के पास ही खड़ा था। उसके हाथ में वाइन का गिलास था और उसकी गहरी आंखें सब कुछ ऑब्जर्व कर रही थी। इस आदमी के लिए तुम मुझे छोड़कर भाग गई थी, एलविश ने दांत पीसते हुए कहा। एलविश को समीर में कुछ भी खास नहीं दिख रहा था। कहर भी ग्लास वॉल के पास खनाई हो समीर और विहान को देख रही थी। उसके फेस पर हल्की स्माइल थी। वह जानती थी कि समीर अच्छे से विहान को हैंडल कर लेगा। विहान बहुत शैतान था। कहर ने अपने बाकी दो बेटों को देखा। ईशान और अहान दोनों को बिल्कुल भी परवाह नहीं थी अपने छोटे भाई की। वह दोनों अपने आईपैड में कुछ ना कुछ कर रहे थे। ये देखकर कहर ने अपना सिर नामे हिला दिया। उसके तीनों बेटे इतनी अजीब क्यों हैं? कहर ने ईशान और आहान को डांटे हुए कहा, आईपैड रखो और चुपचाप सो जाओ। अपनी मम्मा की डांट सुनकर ईशान और आहान ने एक दूसरे को देखा, फिर आईपैड जल्दी से साइड रख दिया और उसके पास आ गए। कहर ने दोनों को देखा और फिर बोली, हम चाहिए तुम दोनों को। ईशान और आहान ने कहा, मम्मा कल हमें घूमने जाना है। कहर ने ईशान और आहान की तरफ देखा और बोली, कल मम्मा को थोड़ा काम है, हम फिर कभी चलेंगे। ईशान और आहान उदास हो गए और कहर ने उन दोनों के सर पर हाथ फिरते हुए कहा, तुम दोनों उदास क्यों हो रहे हो, ठीक है, हम जल्दी घूमने जाएंगे। ईशान और आहान ने कुछ नहीं कहा और उदास होकर बेड पर आ गए और लेट गए। कहर के फेस पर भी उदासी आ गई। वह चाहती थी कि जल्द से जल्द उसकी डॉक्टर से मुलाकात हो और वह इसलिए शहर को वापस अपने घर चली जाए, क्योंकि अब यहाँ रहना उसके लिए इम्पॉसिबल के बराबर हो गया था। एक बार डॉक्टर मनोज कन्वेंस हो जाते तो वह अपने बच्चों का इलाज कहीं से भी शुरू करवा सकती थी। तब तक वहां पर समीर और विहान भी आ गए और उनके हाथ में आइसक्रीम बॉक्स को देखकर कहर की आंखें छोटी छोटी हो गई। कहर ने समीर की तरफ देखते हुए कहा, सोने के वक्त पर तुम आइसक्रीम लेकर आए हो। जिस पर समीर ने कहा, हम आज आइसक्रीम हो जाए लखनऊ की। कहर ने अपना सिर हाँ में हिला दिया और हल्की स्माइल करते हुए बोली, हम। विहान मुंह फुलाकर कहर को देख रहा था क्योंकि वह चाहता था कि उसकी मम्मा उसे प्यार करें, उसे दुलारे। लेकिन कहर ने आंखें छोटी करके विहान को देखा और बोली, आइसक्रीम कैसी लगी बेटू? जिस पर विहान चौंक गया, उसकी मम्मा को कैसे पता कि उसने आइसक्रीम खाई है। विहान ने मुंह फुलाकर कहर की तरफ बिना देखे कहा, मैंने कोई आइसक्रीम नहीं खाई है। कहर ने हल्का मुस्कुराते हुए कहा, ओह रियली? जिस पर विहान ने कहा, आप डैडा से पूछ सकती हैं। जिस पर कहर ने समीर की तरफ देखा। समीर ने कहा, हाँ विहान ने कोई आइसक्रीम नहीं खाई है। कहर समीर और विहान के पास आई और विहान को अपनी गोद में ले लिया और फिर विहान की तरफ देखते हुए बोली, तुमने सच में आइसक्रीम नहीं खाई? विहान ने मुंह फुला लिया और कुछ नहीं बोला, जिसे देखकर कहर ने विहान के दोनों गालों को बारी बारी से चुम्मा और बोली, मेरा बच्चा गुस्सा हो गया, मम्मा ने कुछ ज्यादा डांट दिया। कहर का इतने प्यार से दुलराना था कि विहान की आंखों में आंसू आ गए और उसने अपनी आंखों से मोटे मोटे आंसू बहते हुए कहा, इतना डांटा मुझे, मैं गलती से बूढ़े अंकल के कमरे में चला गया था। कहर ने विहान को लेकर बालकनी में आ गई। समीर उन दोनों को देखकर मुस्कुरा दिया और उसके बाद उसने बेड की तरफ देखा तो ईशान और आहान दोनों उठकर बैठे हुए थे और उन सभी को घूर रहे थे। समीर ने कहा, चलो तुम दोनों आइसक्रीम खा लो। ईशान और आहान दोनों जल्दी से समीर के पास आ गए और वह तीनों मिलकर आइसक्रीम खाने लगे। विहान रो रो कर शिकायत कर रहा था, कहर उसे चुप करा रही थी। एलविश अपनी स्पोर्ट्स कार में बैठा था, असल में उसकी स्पोर्ट कार वहां से गुजर रही थी। अगली सुबह कहर और समीर फिर तैयार थे। डॉक्टर मनोज से मिलना उनके लिए बहुत जरूरी था। कहर ने आज दो न्यू केयरटेकर को हायर किया था और कर अपने बच्चों को समझ रही थी कि वह लोग उसकी गैर मजबूत की में कोई शैतानी ना करें। अपने तीनों बेटों को समझने के बाद कहर समीर के साथ वापस डॉक्टर मनोज के घर के लिए निकल गई। आज उसने ठान लिया था कि वह उन्हें मना कर ही रहेगी, लेकिन वह ये भी जानती थी कि यह इतना आसान नहीं होने वाला। वही आज दोनों केयरटेकर नीना और भीना ईशान, आहान और विहान पर पूरी नजर रखने वाली थी। वही ईशान, आहान और विहान तीनों मिलकर उन दोनों को घूर रहे थे क्योंकि कल रात सोने से पहले उन तीनों ने आपस में एक प्लान बनाया था जिस पर आज वह अमल करने वाले थे।
ईशान आहान और विहान को कहर नहला कर गई थी। ईशान आहान विहान आज एक जैसे कपड़े पहनकर तैयार हुए थे। तीनों ने ब्लैक टी शर्ट के साथ अपनी शॉर्ट पैंट पहनी थी और सेम कलर कैप लगाई थी और आज कोई भी उन तीनों में डिफरेंस नहीं बता सकता था। कहर और समीर उन तीनों में डिफरेंस का पता लगा सकते थे। ईशान आहान और विहान एक दूसरे तीसरे को देखकर लिटिल डेविल स्माइल करते हैं। उसके बाद वह तीनों आपस में घेरा बनाकर कुछ फुसफुस के आपस में बातें करने लगते हैं। नीना और भीना ने मुस्कुरा कर कहा, आप तीनों का ब्रेकफास्ट आपकी मम्मा रेडी कर कर गए हैं और उन्होंने कहा है कि आप तीनों को ब्रेकफास्ट कर दिया जाए। ईशान आहान और विहान ने कहा ओके। उसके बाद वह तीनों अपने एटीट्यूड में ब्रेकफास्ट करने के लिए टेबल पर आ गए। नीना और भीना को लगा था कि उन तीनों को बैठना पड़ेगा, लेकिन वह खुद ही बैठ गए थे। इन तीनों बच्चों को देखकर उन दोनों को ऐसा लग रहा था जैसे ये बच्चे पैदाइशी घमंडी हो। एलविश ने अपने कमरे में बैठा था, उसके फेस पर डेविल स्माइल थी। एलविश अपने लैपटॉप पर उंगलियां को मूव कर रहा था, वैसे वैसे उसके भाव कठोर हो रहे थे। तभी एलविश ने अपना लैपटॉप बंद किया और शावर लेने चला गया। एलविश कल रात से सोया नहीं था, उसकी नींद उड़ चुकी थी। एलविश को अपनी दादी से मिलने भी जाना था, वह जाना तो नहीं चाहता था, लेकिन वह यहाँ पर अपनी दादी के लिए ही तो आया था। एलविश ने शावर लिया और फिर अपना बिजनेस सूट पहनकर हॉस्पिटल के लिए निकल गया। एलविश जब हॉस्पिटल पहुंचा तो वहां पर घर के सभी लोग थे, लेकिन एलविश को वहां किसी से मतलब नहीं था। वहां पर उसके डेड हर्षवर्धन भी थे, लेकिन एलविश ने उन्हें भी पूरी तरीके से इग्नोर कर दिया। एलविश वहां सिर्फ अपनी दादी से मिला, बाकी घर वाले भी उससे मिलना चाहते थे, लेकिन एलविश ने किसी से कुछ नहीं कहा। लेकिन एलविश की दादी तो इसे ही खुश थी कि उनका पोता कम से कम उनसे मिलने तो आया, वरना उन्हें लगा था कि वह दोबारा चला गया। वही एलविश भले ही अपनी दादी से जितना भी नाराज था, लेकिन वह चाहता था कि उसकी दादी ठीक हो जाए। वही विहान लिविंग हॉल के सोफे पर बैठा था और नीना और भीना उसके अगल बगल बैठी थी। भीना एप्पल कट कर रही थी विहान के लिए, क्योंकि विहान का खाने का मन था। विहान उन दोनों से कोई ना कोई सवाल पूछ रहा था और वह दोनों भी मुस्कुराते हुए उसके सवालों का जवाब दे रही थी। तभी नीना ने इधर उधर देखते हुए कहा, ईशान और अहान बाबा कहाँ है? तभी भीना ने उसके सवाल का जवाब देते हुए कहा, वह दोनों अपने कमरे में हैं। उन दोनों ने कहा है कि वह दोनों पढ़ रहे हैं तो उन्हें कोई डिस्टर्ब ना करें। जिस पर नीना ने कहा, मैं अभी देख कर आती हूँ। इतना कहने के बाद वह अभी जगह से खड़ी हुई और रूम की तरफ जाने लगी। वही विहान ने एप्पल उठाया और उसे मुस्कुराते हुए खाने लगा। वही जब नीना ने दरवाजा खोला तो देखा कि अहान विहान सचमुच पढ़ रहे थे। उनकी पीठ नीना की तरफ थी। ये देखकर नीना मुस्कुराए और उसने उन दोनों को डिस्टर्ब नहीं किया और चुपचाप बाहर चली गई। नीना वापस सोफे की तरफ आने लगी। वही विहान स्टाइल से बैठा हुआ था, उसने कैप लगा रखी थी और एटीट्यूड से एप्पल खा रहा था, उसके फेस पर लिटिल डेविल स्माइल थी। नीना ने मुस्कुरा कर कहा, वह दोनों स्टडी कर रहे हैं। बीना ने अपना सिर हिला दिया। कहर और समीरा कल की तरह ही डॉक्टर के विला के बाहर खड़े उनका वेट कर रहे थे। बॉडीगार्ड ने आज भी उनको अंदर नहीं जाने दिया, लेकिन आज तो कहर जिद पर अडाई हुई थी कि वह मिलकर ही जाएगी और वह किसी भी कीमत पर, क्योंकि वह लखनऊ वापस इसीलिए ही आई थी। लखनऊ एयरपोर्ट। एक लड़की ने अपने शेड्स निकले, उसके हाथ में उसका लगेज था। उस लड़की के फेस पर तिरछी मुस्कान थी। I am back darling, Josephine Salvatore ने कहा। Baby I missed you. Josephine Salvatore Australia से उस दिन ही इंडिया के लिए निकलने वाली थी, लेकिन उसे कुछ इम्पोर्टेंट काम आ गया था, इसलिए उसका प्लान डिले हो गया था। एल्विश अपनी दादी से मिलने के बाद सीधा हॉस्पिटल से बाहर निकल गया। एल्विश के फेस पर इस वक्त कोई भाव नहीं थे। एल्विश के सामने एक कार आकर रुकी। एल्विश कार में बैठा और कार वहां से होटल के लिए रवाना हो गई। एल्विश ने होटल में अपना कदम रखा और सीधा लिफ्ट के अंदर चला गया। वह लिफ्ट वीआईपी लिफ्ट थी जिसमें कुछ वीआईपी लोग ही जा सकते थे। एल्विश अपने फ्लैट के डोर पर पहुंच गया, की कार्ड से डोर ओपन किया, लेकिन तभी उसने तिरछी नजरों से अपने सामने वाले फ्लैट की तरफ देखा और फिर अंदर चला गया। एल्विश ने जैसे ही कदम रखा उसके पैर के नीचे कुछ आया। एल्विश ने अपने से नीचे कर कर देखा। एल्विश के भाव कठोर हो गए और उसने अपनी नजरें घुमाई। एल्विश ने जैसे ही फ्लैट के अंदर अपना कदम रखा उसकी आंखें हैरत से बिंगाई बिंगाई हो गई और दूसरे ही पल उसकी आंखें कठोर हो गई। एल्विश ने अपने कदम अंदर की तरफ बढ़ा दिया। एल्विश के फ्लैट बहुत गंदा था, सारा सामान इधर उधर बिखरा हुआ था। एल्विश ने सोफे की तरफ देखा, सोफा शीट नीचे पंगा हुआ था। एल्विश ने चारों तरफ अपनी नजरें घुमाए, हर तरफ सामान खिल रहा हुआ था। उसकी फ्रिज से सारा खाने का सामान खिल रहा हुआ था, उसका लैपटॉप भी जमीन पर टूट पड़ा था और तो और इतनी गंदगी देखकर एल्विश का दिमाग खराब हो गया और एकदम से उसकी आंखें कठोर हो गई। एल्विश का गुस्सा उसकी उभरी नसों में दिख रहा था। एल्विश ने गुस्से से अपनी आंखें बंद की और उसके बाद एल्विश अपने कमरे में गया और देखा वहां पर भी सारा सामान इधर उधर पड़ा हुआ था। बेड पर बेडशीट नहीं थी और किसी ने जानबूझकर उसके कमरे का ये हाल किया था। ये एल्विश को साफ पता चल रहा था। एल्विश ने अपनी अलमारी की तरफ देखा और फिर उसके अंदर बिखरे समाज को देखा, लेकिन पैसे वैसे के वैसे ही थे, किसी ने पैसे को छुआ भी नहीं था। यह मामला चोरी का तो नहीं लग रहा था। एल्विश ने गुस्से से अपना फोन निकाला और उसके बाद मैनेजर को कॉल कर दिया। कुछ ही देर में एल्विश के फ्लैट पर मैनेजर मौजूद था और मैनेजर ने जब एल्विश के फ्लैट की हालत देखी तो वह घबरा गया, आखिर ये सब किसने किया। एल्विश गुस्से से सोफे पर बैठा था और उसने जब मैनेजर को गुस्से से देखा तो मैनेजर एक पल के लिए कम से आ गया। एलविश कुछ बोलता उससे पहले ही मैनेजर ने घबराते हुए कहा, बॉस मैं अभी चेक करता हूँ ये सब किसने किया। वही थोड़ी ही देर में जायद भी आ गया। जायद ने जब एलविश के फ्लैट की हालत देखी तो वह दंग रह गया। एलविश के हाथ पैर पर रैशेज गए थे क्योंकि उसे ओसीडी था जिसके लिए उसे टैबलेट लेनी पड़ती थी। लेकिन एलविश इस वक्त इतने गुस्से में था कि वह वहीं सोफे पर बैठा हुआ था और जब जायद ने एलविश को देखा, उसने जल्दी से अपनी पॉकेट से एलविश की मेडिसिन निकाली और उसे देते हुए कहा, ब्रो जल्दी से इसे लीजिए वरना आपकी हालत और खराब हो जाएगी। जिस पर एलविश टैबलेट की तरफ देखा और फिर वह टैबलेट अपने मुंह में रख दी। वही मैनेजर सीसीटीवी फुटेज चेक करने के बाद एलविश के पास आ गया और उसने एलविश को भी वह सीसीटीवी फुटेज दिखाई। एलविश जैसे जैसे सीसीटीवी फुटेज को देख रहा था उसके भाव और कठोर होते चले गए। सीसीटीवी फुट देखते वक्त एलविश के भाव इस वक्त बेहद खतरनाक लग रहे थे। एलविश के भाव सर्द हो गए। एलविश ने अपने कमरे की फुटेज देखी तो वह दंग रह गया, ये कैसे पॉसिबल है, ये ये सब किसका किया धरा था। एलविश को पता चल चुका था। एलविश ने लैपटॉप बंद किया और फिर गुस्से से अपनी आंखें बंद कर ली और उसके बाद उसके चेहरे पर डरावनी मुस्कान तैयार की। उस फुटेज को देखकर जायद भी चौंकना हो गया कि अब जरूर कुछ होने वाला है। रात का वक्त, कहर और समीर थक हार कर घर वापस आ गए थे क्योंकि डॉक्टर मनोज थॉमस उनसे आज भी नहीं मिले थे और उन्होंने पूरा दिन उनका वेट किया था। कहर बहुत निराशा लग रही थी, उसे धीरे धीरे उसकी उम्मीद टूटती जा रही थी। कहर की आंखें नम थी, वह यहाँ पर जिसलिए आई थी वह काम नहीं हो रहा था। कर अपने फ्लैट में दाखिल हुई और जैसे ही कहर ने अपना सिर उठाया उसके पैरों से आकर कोई लिपट गया। कहर के होठों पर मुस्कान आ गई। ईशान, आहान, विहान तीनों आकर के पैरों से लिपट गए थे। समीर अभी भी पार्किंग लोट में कार पार्क कर रहा था, वहीं एलविश अपनी बालकनी में खड़ा था और सब कुछ देख रहा था। उसके चेहरे पर जहरीली मुस्कान थी। कहर ने अपने तीनों बेटों को प्यार किया और फिर उनके दिन के बारे में पूछा। नीना और भीना जा चुकी थी क्योंकि उनका काम खत्म हो चुका था। समीर के अंदर आते ही ईशान, आहान, विहान तीनों ने जोर से कहा, डैडा लव you. Sameer के चेहरे पर भी सुकून फैल गया। इन तीनों को देखते ही उसका दिन बन जाता था। कहर के अंदर जो निराशा छाई हुई थी वह पल में गायब हो गई। उसके बेटों की मुस्कान ही उसके अंदर उम्मीद पैदा कर देती थी। कहर ने अपने तीनों बेटों को देखते हुए कहा, जल्दी से जाकर आप तीनों अपनी पैकिंग कर ले, हम यहाँ से जल्दी ही निकल रहे हैं। जिस पर ईशान ने पूछा, मम्मा हम कहाँ जा रहे हैं? कहर ने कहा कि हम दूसरे होटल जा रहे हैं, ये होटल अच्छा नहीं है। कहर ने कल रात ही डिसीजन ले लिया था कि वह इस होटल में ये जानते हुए तो बिल्कुल नहीं रुकेगी कि यहाँ पर उसका पति उसके सामने वाले ही फ्लैट में रहता है। कहर ने कल ऑनलाइन ही दूसरा होटल बुक कर लिया था जिसमें वह लोग काफी लंबे समय तक रह सकते हैं और वहां पर सारी सुविधाएं थी। कहर और समीर ने सुबह ही होटल का विजिट कर लिया था और समीर कहर के डिसीजन से अग्री कर रहा था क्योंकि उसे होटल में काफी फैसिलिटी थी और समीर को कहर के फैसले से कोई प्रॉब्लम नहीं थी। उसके बाद ईशान, आहान और विहान एक दूसरे को देखने लगे और उसके बाद तीनों जल्दी से रूम में भाग कर गए और अपना सामान पैक करने लगे। कहर भी अपना सारा सामान पैक कर रही थी क्योंकि वह अभी इसी वक्त यहाँ से निकलने वाले थे। कहर और उसके बच्चों की पैकिंग हो गई थी और समीर की पैकिंग भी हो ही गई थी। वह जैसी दरवाजा खोलकर बाहर जाने वाले थे कि उससे पहल किसी ने उनके डोर की बेल प्रेस की। कहर ने डोर ओपन किया तो उसके सामने मैनेजर खड़ा था और उसके बगल में खड़े शख्स को देखकर कहर की आंखें फैल गई। एलविश अपनी पैंट की पॉकेट में हाथ डाले गंभीर चेहरा लिए खड़ा था। कहर एलविश को अपने सामने देखकर दंग रह गई। कहर ने एलविश की तरफ देखा और उसके हाथ कांप गए। उसके हाथ से लगेज छूट गया। एलविश ने कहर के फेस की तरफ देखा और उसका खून खौल उठा। यह वही औरत है जिसने उसकी जिंदगी बर्बाद कर दी। कहर की की आंखों के सामने अपना फ्लैशबैक घूमने लगा। कहर एलविश का सामना नहीं करना चाहती थी, इसलिए आज वह ये होटल छोड़कर जा रही थी, लेकिन उसकी किस्मत इतनी खराब कैसे हो सकती है, जाते जाते भी उसे इस शख्स का चेहरा देखना पड़ रहा है। तभी मैनेजर साहिल ने कहर की तरफ देखा और बोला, मैं। कहर ने मैनेजर साहिल की तरफ देखा। तभी समीर आगे बढ़ा और बोला, मैनेजर तुम इस वक्त यहाँ क्या कर रहे हो? जिस पर मैनेजर ने कहा, sir sorry for disturbance but हमें आपके फ्लैट की जांच करनी होगी। जिस पर समीर ने कहा, बट why? Manager ने कहा, सर मिस्टर अग्निवंशी के फ्लैट पर चोरी हुई है। जिस पर समीर ने सख्त लहजे में कहा, फिर तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तुम्हें उनके फ्लैट की जांच करनी चाहिए, ना कि हमारे फ्लैट की। जिस पर मैनेजर साहिल ने कहा, सॉरी सर बट होटल के हर फ्लैट की जांच हो रही है क्योंकि मिस्टर अग्निवंशी डायमंड चोरी हुआ है। चोरी कोई छोटी मोटी नहीं है, इस वजह से हमें ऐसा करना पड़ रहा है। हम असुविधा के लिए आपसे माफी चाहते हैं, प्लीज हमारे साथ कोऑपरेट करिए। कहर ने कहा, मिस्टर मैनेजर आप चाहे तो जांच कर सकते हैं, लेकिन हमें यहाँ से जाने दीजिए क्योंकि हम आज ही इस होटल से जा रहे हैं। एलविश ने कहर की तरफ देखा, फिर तिरछा मुस्कुरा दिया। एलविश अपने हाथ में पहनी रिंग को घुमा रहा था। मैनेजर साहिल ने कहा, सॉरी मैम बट जब तक हर फ्लैट की जांच नहीं हो जाती आप यहाँ से नहीं जा सकती। जिस पर कहर ने गुस्से से कहा, what do you mean, तुम कहना चाहते हो कि चोरी हमने की है? जिस पर मैनेजर साहिल ने जल्दी से कहा, सॉरी मैं, हमारा वह मतलब नहीं था, लेकिन हमें करना होगा, प्लीज हमें हमारा काम करने दीजिए। कहर ने गुस्से से कहा, तुम्हें जो करना है करो, लेकिन हमें आज के आज यहाँ से जाना है। जिस पर समीर ने जब कहर को इतना हाइपर होते और गुस्से में देखा तो कहर को देखते हुए अपनी पलकें झपका कर उसे शांत रहने के लिए कहा। कहर ने गुस्से से कहा, मैनेजर तुम जल्दी से अपना काम खत्म करो क्योंकि तुम हमें डिस्टर्ब कर रहे हो।
एडवाइज में कंप्लेंट कर दूंगी। समीर ने मन ही मन सोचा, यह उसकी बात क्यों नहीं सुनती। कहर जब गुस्सा हो जाती थी तो वह किसी की नहीं सुनती थी। समीर ने कहर के शोल्डर पर अपना हाथ रखा और उसे शांत रहने के लिए कहा। कहर ने गुस्से से समीर को देखा। समीर हल्का सा मुस्कुरा दिया। एलविश की तीखी नजरें कहर और समीर को देख रही थी। एलविश ने गुस्से से समीर को देखते हुए सोचा, उसकी बर्बादी में इस आदमी का भी उतना ही हाथ है जितना कि इस औरत का। इस आदमी की वजह से ही वह उसे छोड़कर भाग गई थी। एलविश की नजरें तीखी थी। समीर ने मैनेजर को उनके फ्लैट की जांच करने की परमिशन दे दी थी और परमिशन देते ही मैनेजर के साथ आए आदमी अंदर दाखिल हुए और उन्होंने फ्लैट की हर कमरे की जांच करना शुरू कर दिया, क्योंकि कोई चीज कोई छोटी मोटी नहीं थी बल्कि वह एक डायमंड था। वही विहान गुस्से से एलविश को देख रहा था। विहान ने कैप लगा रखी थी। एलविश ने विहान की तरफ देखा और तिरछा मुस्कुरा दिया। वही आहान और ईशान दोनों ही कमरे थे और छुपकर एलविश को घूर रहे थे। ईशान और आहान अभी एलविश के सामने नहीं आना चाहते थे। वही विहान ने गुस्से से अपनी छोटे छोटे हाथों की मुट्ठियों कसी हुई थी और एलविश को घूर रहा था। ये बूढ़ा अंकल कितना झूठ बोलता है। विहान ने अपने दांत पीस लिए। वही एलविश भी विहान को देख रहा था। विहान गुस्से एलविश को देख रहा था। कहर और समीर खये थे। कहर ने दोबारा एलविश की तरफ देखा तक नहीं था। उसने एलविश को नजरअंदाज कर दिया था और यह चीज एलविश भी नोटिस कर रहा था और उसे कहर पर इतना गुस्सा आ रहा था कि वो अभी उसे खींचकर यहाँ से ले जाकर अच्छा सबक सिखाएं, लेकिन जो मजा तड़पाने में है वह एक बार में कहा। एलविश अच्छे से चीजों को अपने फेवर में लेना जानता था। उसे पता था कि चीजों को कैसे अपने कंट्रोल में करना है और अपने फेवर में यूज करना है। एलविश ने विहान को देखा, तुमने अभी सिर्फ कदम रखा है, जहां से तुम्हारी सोच खत्म होती है पिद्दी वहीं से मेरी सोच शुरू होती है। लेकिन एलविश एक चीज से विहान की हैरान था, लेकिन सीसीटीवी फुटेज में एक ही वक्त पर दोनों जगह पर मौजूद कैसे था। कहर के लगेज को भी चेक किया जा रहा था। ये देखकर कहर ने बहुत गुस्से से अपना गुस्से को कंट्रोल कर रखा था। मैनेजर ने कहर की तरफ देखा और बोला, मैं आप जब तक यहाँ से नहीं जा सकती जब तक हमारी जान पड़ताल पूरी नहीं हो जाती, आपको इसी होटल में रहना होगा। कहर ने गुस्से से कहा, व्हाट? एलविश के चेहरे पर जहरीली मुस्कान तैर गई। सो अभी कहानी जारी रहेगी।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। सब्सक्राइब करने के बाद ना घंटी बजा देना ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो तुम्हारे फोन की घंटी भी बजे।